Hey legends, what's up? सवागा था आपका एक बिलकुने वीडियो में आज के वीडियो में हम बात करने वाले बहुत सारे बुढ़ों के बारे में जिनके जवानी में बहुत जारा दबदबा था लेकन अभी भी बो कंटीनू कर रहे हैं And this video is all about top 10 most powerful and strongest old man in anime history तो ज्यादा बात ना करते हैं करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट और इस वीडियो को पूड़ा देखेगा वरना आपके माइन में कुछ गलत सवाल क्रेट हो सकते हैं And as always we are serious So number 10 में आता है Jojo's Bizarre से Joseph Joe Star Joseph actually Jojo's Bizarre Adventure की second part का main protagonist था और तो जोसेफ एक well-known ripple and stand user भी है जो की actually use कर सकता है Hermit Purple को And Hermit Purple एक psychic photographic stand है यह अगज में यह बहुत ही जादा अच्छा तो था है लेकर बुड़ा हो जाने के बाद भी यह अभी भी Hammond को use कर सकता है And he can also build his own stand और यह अभी भी Hermit Purple को use कर सकता है Magic Photographs लेने के लिए और जोसेफ के बास अभी भी बहुत सारे ऐसे moves है जो की इसके sleeps के अंडर रहते हैं और जो की इसको एक cool grandpa बनाता है और तो और बुड़ा हो जाने के बाद यह फिर भी उल्टी सी दिहरकते करता है लेकिन इसके चतुराई से और इसके करेच के वज़े से यह जानता है कि किस problem को कैसे deal किया जा सकता है तो नमबर नाइन में आता है Yoshinobu Gakuganji from Jujutsu Kaisen तो Gakuganji जेतर साल के उमर में भी गिटार अप्छा बजा लेते हैं और तर यह है एक प्रिंसेपल क्योतो जुट्सु हाइका और Gakuganji के पास बहुत सारे अमेजिंग टैलेंट्स है बट वी नोग दाएर मनी सुपर ओवर पावर अनिमे करेक्टर्स इन जुट्सु कैसेन बट फिर भी Gakuganji की जगह बहुती स्पेशल होती है हाँ मानता हूं की वह बहुती बुद्धा है लेकिन इसके पास ट्रिमेंडरस अमांट अफ कर्स्ट एन जी है और यह बहुती एक्स्पिरियंस जुट्सु सॉसरर है और Gakuganji के पावर्स के बात करें तो Gakuganji के पास एक स्पेशल टेक्निक है जिसमें की वह अपने गिटार की साउंड को एम्प्लिफार करके साउंड वेज प्रोडूस कर सकता है विद्धे हिल्प आफ इस बोडी और यह सब करके वह अपने सामने वाले ओपोनेंट को बहुती ज्यादा डैमेज पहुचा आ सकता है और यह बात कौन ही सोचेगा की एक बुढ़ा आदमी गिटार बजाते हुए इतना ज्यादा डैमेज कर सकता है गोजो के फैंस हो सब लोग है लेकिन अगर आप लोगो ने इस अनिमे करेक्टर को थोड़ा सा भी ध्यान दिया होगा तो आप लोग समझी जाओगा की गागुगांजी कितना ज्यादा स्पेशल है तो सिल्वर फैंग जो नाम है यह एक हिरो नेम है जो की दिया गया है बैंग को सब लोग इसे सुपर हिरो बोलते तो हैं लेकिन इसके पास उतना ज्यादा खास कुछ पावर्स नहीं है हाँ एक बात है कि यह बहुत ही ट्रेंड और टैलेंड मार्शल आटिस्ट है और इसके जो स्पीड और रिफ्लेक्स है वो बहुत ही अलग लेवल पे जाता है और आप लोग भूलो मत की गोडाओ भी एक टाइम पे सिल्वर फैंग का इडिसेपल था और सिल्वर फैंग के साथ कंपीट करने की जुरत सिर्फ दो ही हीडो कर सकते हैं जो कि है साइतामा और ब्रदर बॉम तो नमबर सेवन मास्टर रोशी फ्रॉम ड्रागन बॉल तो एनिमे मॉल में ऐसे बहुत सारे ट्यूटर्स है या फिरकाद मेंटर्स है जो की हमें देखने को मिले हैं बट मुझे नहीं लगता कि मास्टर रोशी की तरह कूल और एंटर्टेन्मेंट वाले ट्यूटर मुझ क्योंकि इसने बहुत सारे ऐसे फाइटर्स को ट्रेंड किया है जो की आज के टाइम में बहुत ही ज्यादा पारफुल है जैसे कि गोकू, क्रिलीन और ओक्सकिंग उसके साथ साथ अभी भी मास्टर रोशी के पास इतना ज्यादा स्ट्रेंद और स्किल्स है कि वो गोकू को आसानी से हरा देगा सिर्फ इन हैंड टो एंड कमबैक में कोई भी गलत मत समझना तो नमबर सिक्स में आता है हिरुजेन सालुतो भी फ्रॉम नारुटो तो हिरुजेन हमारा थर्ड होका गए भी बरह चुका है हिरुजेन जब यंग था बहुत ही पारफुल शिनोभी था इसके पास बहुत साड़े अनमेश ट्राप अबिलिटीज थे पर बुद्धा होने के साथ-साथ भी जब इसका रिटार्रमेंट आया फिर भी यह अपनी पुजिशन को होल्ड करते वे अपनी सेफ्टी को ना देखते वे सिर्फ कोनुआ के लोगों के सेफ्टी के बारे में सोचता था और तो और यह one of the strongest होका गए भी रह चुका है और हिरुजिन ने तीन legendary शानीन को भी ट्रेंड किया है जो कि है जिराया, ओड़ुची मारु और सुनादे और आप लोग शाहत भूलने जब ओड़ुची मारु ने कौनवा के ऊपर और अटाक किया था तब हिरुजिन ने उसके साथ बहुती बैतरीन फाइट करके सब लोग को बचाया भी था हाँ बोल सकते हैं इसके strength और capabilities धीरे धीरे time के साथ साथ कम हो रहे थे बट स्टिल he was the god of shinobi तो नमबर 5 में आता है Makarov Dreyer from fairy tale तो strongest old man के इस लिस्ट में अगर मैं इस बुढ़े को नहीं रखता तो बहुती बड़ी गलती हो जाती मेरे से तो Makarov being a part of fairy tale guild वो साड़े members के उपर बहुती ज़्याता धियान रखता है और इसका जो strongest mage है वो capable है किसी भी shape को change करने की और ये अपनी will से ही कभी भी बहुती बड़ा या फिर छोटा भी हो सकता है मतलब जब भी ज़रुवत पड़े ये अपने size को बड़ा कर सकता है और Makarov एक wizard saint होने के नाती इसके पास जो magical powers है वो इसको capable करता है बहुती ज्यादा handful combats को perform करने के लिए और हम सब लोग जानते हैं कि ये उतना ज्यादा fight नहीं करता है बट अगर इसको थोड़ा सा भी गुसा आया और ये अपने danger mode में चला गया तो इसको कोई भी नहीं रोक सकता और इसके साथ साथ माकड़ाफ master कर चुका है all the three great fady magic को और तो और हम सब लोग इसको जानते हैं कि ये यूज कर सकता है fady law को और ये fady law जो user use करता है वो किसी भी आदमी को attack कर सकता है जिसको कि वो friend नहीं मानता और नमबर 4 पे Isaac Newton from Hunter x Hunter इसके साथ साथ आईजाएक एक्जाम कमिशन का भी head है और तो और आईजाएक जब यंग था तब वो अपने वर्ल्ड में सबसे पावर्फुल ने यूजर था और उतना ही पावर ये अपने old age में भी hold करता है और जहां पर लोग बुड़े होने के बाद सब strength खो देता है या फिर उन लोग का strength decrease हो जाता है या फिर कम हो जाता है उस जगह इसका strength धीरे धीरे बढ़ता है और ये अपने आपको improve करता है पहले से और तो और आईजाएक और आईजाएक के पाज लाइटनिंग फास स्पीड और इसके रिफ्लेक्स बहुत ही super cool है और इनी सब एबिलिटीस की वज़े से ये अपना special ability भी यूज कर सकता है जिसका नाम है 100 टाइप गवेनिन बोधी सत्वा कुछ गलत बोला तो माफ कर देना और आईजाएक वन लड़ चुका है लाइक मेरम और मेरम के साथ इसका फाइट बहुत ही अच्छी तरह किसे किया था और ये बड़ा-बर का टक्कर भी दिया था और इतने बुड़ा होने के बाद भी ये किसी को भी प्रूफ कर सकता है कि ये सबसे स्ट्रॉंगेस्ट पुड़े के पुड़े वर्ल्ड में क्यू है इसके पास जो डेविल फ्रूट है वो इसके हलाव करता है एक पावरफुल शॉक वेफ जनेर करने की जिससे कि बहुत साथे मैरिंस भी डड़ते है और ये जब मरने वाला था ये ग्राउंड में गिनना नहीं चाहता था जो कि सिग्निफाई करता है इसके विल पावर को इसके बहुत सारे चीज़े हैं जो कि मैं अगर बोलने जाओ तो पूरा का पूरा एक वीडियो बन जाएगे इसके उपर लेकिन मैं एक बात से कंक्लूट कर सकता हूं एडवर्ट नुगेट वस टूली तर लेजंडरी मैं एवर लिव लिव तो नुबर 2 में आता है याममोटो फ्रॉम ब्लीच इसका पूरा नाम में नहीं लिया माफ कर जाना भाई लोग तो हमारा बुद्धा यामा दा ओल्ड मैं गोटेई 13 के फर्स्ट डिविशन का का कैप्टेन रह चुका है यह सिर्फ स्टॉंगेस्ट ओल्ड मैं नहीं है बलकि यह वन अफ़ टॉप फाइटर्स में से एक है पूरे के पूरे ब्लीच सीरीज में और तो और इसने बहुत सारे टैलेंटेट सोल लीपर्स को भी ट्रेंड किया था और इसके जो पावर से वो बहुत इंक्रेडिबल है इन टर्मस अफ स्वर्ड मैंशिप और रह स्ट्रेंथ हाँ यह बुड़्धा हो जाने के बाद भी इसके पास बहुत से थाकत है और तो और वैच जो कि एक गौडलाइक लीडर है और वैंड इन रीच का इसको एक फॉर आप में बदलने की शमता रखता है और तो और जो एजन है वो भी यामामोटो को ठीक से हैंडल नहीं कर सकता और यामामोटो से डिल करने के लिए इसने एक स्पेशलाइजड एंडी यामामोटो अरनेकर को भी बनाया था 1. Zeus from record of Ragnarok तो Zeus जो की सबसे strongest God है और ये सबसे strongest character भी है in the series और इसके might को और इसके power को देखते वे सारे Gods इससे डरते भी है और ये कोई भी चीज को create कर सकता है और इसके साथ साथ किसी भी चीज को पूरी तरड़े reverse या फिट erase भी कर सकता है पूरे के पूरे दुनिया से औ और इसके godly powers को side में रखे भी तो इसके पास और भी ज्यादा powerful techniques है जैसे की meteor jab, divine axe and adamus और Zeus को हम जानते की ये सबसे strongest God है और इसको हम refer भी करते है as a chairman or the king of the gods के नाम से और ये तो कुछ भी नहीं इसने big bang को सिर्फ thrill के लिए देखा था और इसके साथ साथ ये पूरे heaven को भी destroy कर सकता है इसके final form में लेकिन हमें डरने के जरूरत नहीं है क्योंकि Zeus बहुत ही काम है और तो और ये अपने गुस्से को काबू करना भी जानता है So guys video यही पर end होता है मुझे पता है कि बहुत सारे ऐसे anime characters होंगे जो इस list में आ सकते थे लेकिन आ नहीं पाए और तो और अगर मैंने कोई भी anime character को अगर miss कर दिया है तो उस character का नाम आप comment में लिख सकते हैं अगर आप चाते हो कि मैं इसका second part भी बनाओ तो आप नीचे comment कर सकते हो वो कि second part चाहिए और कौन से characters को include करना चाहिए वो भी आप इसको comment करके बोल दीजीगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो like कर दीजिए share कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और तो और subscribe करके जाना भाई लोग टूके के बहुत ही पास हूँ तो मिलत किसे दूसरे वीडियो में तब तक के लिए anime देखते रहें और चिल करते रहें so tata see you later